हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? कुछ लोगों को आप जानते होंगे, बड़े रॉयल होते हैं। ऐसे लोग होते हैं जो बड़े शान शौकत से रहना पसंद करते हैं। लग्जरी गाड़ियाँ, नई नई गाड़ियों के शौक, नए नए मोबाइल, हाई फाई लाइफ और हाई स्टेटस। लेकिन आजकल तो जो मैं बात कर रही हूँ वो स्ट्रगलिंग कॉम्बिनेशन की कर रही हूँ। फिर ये सब कैसे कि एक तरफ तो इतनी अच्छी लाइफ और एक तरफ मैं बोल रही हूँ कि स्ट्रगलिंग कॉम्बिनेशन। तो चलिए आज मैं आप लोगों को एक ऐसे कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगी जिनको ऐसी लाइफस्टाइल भी चाहिए और उनके लाइफ में जो है स्ट्रगल किस चीज़ में आता है। मैं Reena Khanna, numerologist, vastu consultant and tarot card reader. Friends, मेरी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, हमेशा चलती रहती हैं। आप लोग अगर Numerology की या tarot की कोई भी क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो मुझे मोबाइल पे कांटेक्ट कर सकते हैं, डिटेल्स मैं आपको बता दूंगी। फ्रेंड्स, आज मैं जिस कॉम्बिनेशन की बात करने जा रही हूँ वो है वन सिक्स का कॉम्बिनेशन। वन क्या है? सूर्य, और सिक्स क्या है? शुक्र, वीनस। अब सूर्य एंड वीनस दोनों एक ऐसे ग्रह हैं जो नंबर्स हम कहते हैं कि हर एक के लोशो ग्रिड में होने चाहिए, क्योंकि ये हमें बहुत कुछ देते हैं। सूर्य जो है हमें लीडरशिप देता है, हमें रॉयल बनाता है, हमें स्टेटस देता है, हमें वो काबिलियत देता है जिससे कि हम अपने एम्बिशंस को पूरा कर सकें। ऐसे हम लीडर होते हैं, बॉर्न लीडर होते हैं, हम जो चाहे कर सकते हैं। थोड़े स्टबन तो होते हैं लेकिन अपनी ज़िद एक अच्छी तरफ ले जाते हैं। एक टीम को लीड करते हुए कहाँ से कहाँ हाई राइज करते हैं पता भी नहीं चलता। और दूसरी तरफ वीनस जो हमें लाइफ में लग्जरी देता है, जो लाइफ में हमें फैमिली सपोर्ट देता है, जो लाइफ में हमें फ्रेंड्स की सपोर्ट देता है, हमारी वाइफ की सपोर्ट देता है। तो इतने सुंदर नंबर्स को मैं स्ट्रगलिंग कॉम्बिनेशंस में क्यों लेकर आई हूँ? उसका एक रीज़न है। अगर आप लोगों में से कुछ लोग जानते होते होंगे कि एक कॉम्बिनेशन होता है, एक karmic नंबर होता है सिक्सटीन, वन और सिक्स से बन, बनता है। ये karmic नंबर जो है वो क्यों karmic नंबर में आया? क्यों वन और सिक्स, सिक्सटीन जो है वो मैरिज के लिए ख़राब माना जाता है? ऐसे लोगों को मैंने एक वीडियो बनाया, आप चाहें तो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो वन और सिक्स जो ये कॉम्बिनेशन भी है, ये भी मैरिज के लिए थोड़ा सा ख़राब माना जाता है, ये मैरिज को हिट करता है। आपके पास पैसा भी होगा, आपके पास स्टेटस भी होगा, आप जैसी बात करने वाला कोई नहीं होगा। आप जहां जाएंगे लोग आपको ऐसे देखेंगे, इतने अट्रैक्ट हो जाएंगे आपकी तरफ कि उनमें उनको ऐसा लगेगा कि आप जैसा शायद वो भी बन सके। मतलब इतनी खूबियाँ, इतना सुंदर कॉम्बिनेशन, इतना महंगी गाड़ियों का शौक, अगर लेडीज़ हैं तो ज्वेलरी का शौक, घर को खूबसूरत बनाना, खूब पैसा कमाना, खूब इंजॉय करना लाइफ को, सब कुछ इन कॉम्बिनेशन में पाया जाता है। लेकिन उसके बावजूद भी ये कॉम्बिनेशन मैरिज को हिट करता है। या तो लेट मैरिज होती है, मैरिज होती है तो अनबन हो सकती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप मैरिज ही ना करें। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। एक बहुत ही नामी गामी व्यक्ति जो हमारे इंडिया का प्राउड हैं, रतन टाटा, उनका कॉम्बिनेशन है वन सिक्स का और उन्होंने मैरिज नहीं की। देखिए वन सिक्स ने उनको कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया, इतना रिनाउंड पर्सन और आज उसने आज तक मैरिज नहीं की। तो कहीं ना कहीं वन सिक्स का कॉम्बिनेशन जो है वो इस सेक्टर पे हिट करता है। तो फ्रेंड्स, आज के कॉम्बिनेशन में ये स्ट्रगल तो लाइफ में कई बार आपको देखने को मिलेगा। आसपास देखिए, जितने भी वन सिक्स के कॉम्बिनेशन के लोग होंगे आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि शायद उनमें भी यही प्रॉब्लम है। अगर प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन तो ज़रूर होगा। तो कुछ रेमेडीज़ तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताती हूँ। सबसे पहले तो अगर कुछ करना चाहिए, वन सिक्स का कॉम्बिनेशन है, आप लोग सूर्य पारा यंत्र पहन लीजिए। ये यंत्र जो है सूर्य और वीनस की ये जो स्ट्रगल लाइफ में आती है उसको दूर करता है, सबसे पहला चीज़ ये। उसके बाद जो है अगर आप यंत्र नहीं पहनना चाहते हैं तो फिर आप ब्रेसलेट पहन सकते हैं, रोज क्वार्ट्ज और सनस्टोन पहन लीजिए तो भी आपके लिए अच्छा होगा, टर्कॉइज पहन लीजिए तो भी आपके लिए अच्छा होगा। देन कुछ रेमेडीज़ ज़रूर बताऊंगी मैं। रेमेडीज़ जो है, हमें सूर्य को जल देना है, ज़रूर देना है, और शुक्र के भी उपाय करने हैं। हमें फ्राइडे वाले दिन किसी भी भिखारी को सफ़ेद रंग की चीज़ खिलानी है। इतना उपाय तो आपको ज़रूर करना है। इधर से सूर्य स्ट्रांग बनाना है, इधर से शुक्र को भी अच्छा करना है। जब ये दोनों ग्रह अपने अपने फल बहुत अच्छे ढंग से देंगे तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं रिलेशनशिप की बहुत अच्छी महक आ जाए। अब आप ये देखिए कि अगर आप रोज़ क्वार्ट्ज का स्टोन भी अपने बेड के पास रख लेते हैं, क्योंकि वो रिलेशनशिप को इम्प्रूव कराता है, तो हो सकता है कि ये जो स्ट्रगलिंग कॉम्बिनेशन है कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा अच्छा कुछ दे जाए। तो फ्रेंड्स, जो रेमेडीज़ मैंने बताई हैं उनको थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि आप हैं वन और सिक्स के, लाइफ में आपको बहुत कुछ चाहिए, थोड़ा नहीं चाहिए। तो रिश्तों को भी संभाल के चलिए और अपने कॉम्बिनेशन को खूबसूरत बनाइए।
इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। अगले कॉम्बिनेशन की जो मैं बात करूंगी वो है टू एट का कॉम्बिनेशन। देखिए, आप लोगों में से जो भी टू एट के कॉम्बिनेशन के हैं, आपके बारे में मैं बात करने जा रही हूँ अगली वीडियो में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।